नक्सा पादेते रहती है आपकी वाली पल पल हम समझेंगे पूरवांचल क्या पूरवांचल पूरवांचल एक्सप्रेसवे के बारे में सब कुछ समझने वाले हैं कि पूरवांचल एक्सप्रेसवे कैसे बना कब बना कितना रुपा लगा और भारत को इससे क्या फायदा हो और किसने बनाई यह पूर्वांचल एक्सप्रेसवे तो सब कुछ समझने वाले हैं इस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के बारे में केवल इस एक वीडियो में देखिए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जो कि भारत के उत्तर प्रदेश राज में इस्तित है अब यह जो करोन रुपे में आपका ये पूरवांचल एक्सप्रेसवे बना है जो कि उत्तर परदेश राजमेस्तित है अब ये जो पूरवांचल एक्सप्रेसवे है इसका जो लंबाई है वो 341 किलोमेटर यानि कि 341 किलोमेटर ये लंबा है और ये जो पूरवांचल एक्सप्रेसवे ह इसमें 7 बड़े पुल हैं और 14 छोटे पुल हैं और ये एक्सप्रेस वे उत्तर प्रदेश के 9 जिलों को जोड़ेगा और अगर देखा जाए उत्तर प्रदेश के रधाने लखनाओ को गाजीपूर से जोड़ेगा लखनाओ से गाजीपूर तक को आपको जाने में भहिया लगता था पहले 9-10 घंटा लेकिन अगर आप इस एक्सप्रेस वे से जाओगे तो केवल आपको लगेगा 4-5 घंटा यानि कि अब आपका जो सफर है सफर का जो समय है वो भहिया आपका लगबग पूरा आधा हो चुक सकते हो अगर मान लीजे आपका घर है लखनाओ में और आपकी वाली रहती है गाजीपूर में तो भहिया आप 4-5 घंटम पहुंच सकते हो अब गाजीपूर यानि कि अब आपको ज्यादा देर इंतिजार करने के जरूरत नहीं है पहले क्या था 9-10 घंटा जाना पड़ता स सोचना पड़ता है जाओ कि रहने दूँ अब यह लखना उस गाजीपूर जाना चार से पांच घंटम पहुंच जा गयो इशे ठीक तो यह पूरवांचल एक्सप्रेसवे को कौन बनाया है तो पूरवांचल एक्सप्रेसवे को बनाया गया है यू-पी-ई-डी-ए ने बन आया गया है अब देखिए बहुत से लोग को लगता है यह जो एक्सप्रेसवे होता है और हाइवे होता है यह दोनों सेम होते हैं तो यह सेम नहीं होते हैं यह दोनों अलग-अलग हैं बहुत से लोग को लगता है एक्सप्रेसवे और हाइवे एक्के-एक्के नहीं है यह अलगो होते हैं एक बार हाइवे चलिए एक बार एक पार को चलिए क्या होता है। तो यह चल्डा चलिए और देखिए जो एक्षप्रेश वी होता है इसको लोंग टर्म के लिए बना जाता है। यह लॉग टरंप का मतलब लंब समय कि लिए समय बना जाता है ताकि साँ-तेरós साल तक चलें यह पर नेसनल हाइवे जो होता है उस पर आप केवल सौ किलोंटर प्रति घंटर की रफतार से काैया चला सकते हैं नेच का मतलब है नेसनल हाइवे उस पर केवल सो किलोमेटर प्रती घंटक रफतार से गाड़ी चला सकते हो यानि कि इतना तेल ले जा सकते हो तो सो किलोमेटर प्रती घंटक रफतार से गाड़ी चला सकते हो लेकिन अगर हम बात करें एक्सप्रेस वे पर आप केवल 120 किलोमेटर प्रती घंटक रफतार से गाड़ी चला सक सकते हो और एक्सुप्रस वे पर आप किलोमेटर प्रति घंटे के रफथार से गाड़ी चला सकते हो लेकिन भारत में एक्स्प्रेस से किलोमेटर पर और ऐसा नहीं है या उत्तरप्रदेश का पहला expressway है ऐसा नहीं है इससे पहले भी उत्तरप्रदिश में और भी एक्सप्रेस वे बन चुके हैं और कुछ एक्सप्रेस वे अभी बन रहे है उत्ता प्रदैस में यानि की अंडर कंस्ट्रक्शन में और अगर हम बात करें यह इस पूर्वांचल एक्सप्रेस में तीन दस्वमर्ण 2 km की air strip बनी है उत्ता प्रदेश का एक जिला है सुल्तानपूर वही पर ये 3.2 km की air strip बनी है और इस air strip पर आप कोई भी लड़ा कोई मान कोई भी वायू यान लैंड करा सकते और यहां से छोड़ा भी जा सकता है अब ये जो पूर्वांचल एक्सप्रेस वे है अब हम समझते कि भी ये पूर्वांचल एक्सप्रेस वे पर हमें क्यों ये 3.2 km की air strip बनाने की जरूरत पड़ी माल लीजे कौनो देश हमारे देश के उपर अटाइक कर देता है तो उसकी फारेने के लिए हमें ये 3.2 km की air strip बनाने पड़ी क्योंकि माल लीजे कौनो देश अटाइक करता था तो भाया हमारे देश के परधान मंत्र यानि कि PM मोदी आये थे PM मोदी आये थे वो किस्से आये थे C-130J हरकुलेस विमान से थे ये जो विमान होता है बहुत तगड़ा होता देखने बहुत हैकर होता है तो वह जो विमान था वह भाया इसी 3.2 km के air strip पर ही लैंड किया अब हम समझते हैं कि यह जो expressway होता है यह कैसे एक देश को आगे बढ़ाने में बहुत मदद करता है देखिए एक expressway एक देश को आगे बढ़ाने में बहुत मदद करता है यानि कि हमारे भारत देश को भी यह expressway पूरवांचल expressway आगे बढ़ाने में बहुत मदद करेगा उ अहीं expressway है तो आप expressway से आप 120 km प्रति घंटे की रफ्तार से अराम से जा सकते हो यानि कि जो हमारा transportation है डान्स पोटेशन वह वह बहुत तेज होने लगेगा इस कोई पूल टूट गया तो पुल टोड़ गया तो माल लीजे हमें उसका समान लाना है तो भाई ये बहुत दूर मिलेगा तो हम expressway की मदद से 120 km प्रती घंटे की रफतार से जा सकते हैं और आ सकते हैं तो इससे हमारा जो काम होगा वो बहुत रफतार से होने लगेगा और इसलिए भी का जाता है जो चाइने देशे ना उसका development भी इस expressway की मदद से बहुत तेज हुआ है क्योंकि वहाँ पर expressway बहुत ज्यादा है तो इसकी वज़े से भी चाइना देश का development हो बहुत तेज हुआ है ठीक देखिए expressway से क्या होता है कि आप कोई समान जल्दे से ले जा सकते हो कोई समान तुरं जा सकते हो तो आप समान तुरंत ले आओगे तो जब तुरंत ले आओगे development तेज होगा transportation तेज होगा तो भाईए जब 120 किलोमेटर प्रति घंटक रफतार जाओगे थोड़ा साधान ही जाना तो जो एक्सप्रेस वे होता है इस तरीके से एक देश को आगे बढ़ाने का काम करता है एक्सप्रेस वे है तो आपका transportation तेज होगा आपकी economic activity भी अच्छी होती चली जाएगी balance मिरेगी तो इससे एक देश आगे बढ़ता एक्सप्रेस वे की मदद से और देखिए माल लीजिए आपकी वाली आपसे गुस्सा है कहेगी भगवती धरकाओं घुमाओत ना लगता है दूसरा पटाना पड़ेगा तो भाईया आप अपनी जान बचाने के लिए उसको घुमाने के लिए ले जाओगे पता लगा आप नौर्मल रोट से ले जा रहे हो बिचों मिल गया जाम वहीं पोंपो कर रहे हो आपकी वाली और गुस्सारी है तो लेकिन अगर आ अपनी वाली का अराम से आप घुमा सकते हो कहीं भी ले जा सकते हो आपको जाम नहीं मिलेगा एक्सप्रेस वे पर बहुत चौड़ी और बहुत लंबी होती है इससे बहुत जान भी बचा सकते हो अब जैसे माली जे करनो दुलहक बहराज जा रही है अब वो नौर्मल तो इसÃकी उसकी जलदी हो जारा है सादी जल्दी हो जा रही है तो इस तरीके एकस्प्रेस वें जो होता है वो डेवलोपमेंट में बहुत मदद करता है transportation में बहुत मदद करता है कोई समानयाज ले जाने मदद करता है तो इस तरीके से जो होता है आपका expressway बहुत help करता है एक देश को आगे बढ़ाने में और देखिए और ये भी कहा जा रहा है कि UP को भाई ये पूरा expressway बना दिया जाएगा